तो जैसे कि आप सभी जानते हैं, हमने स्टार्ट किया है economics का चैप्टर नंबर एट यानी कि Public Finance in India और इसमें हमारे अभी तक तीन लेक्चर्स कंप्लीट हो चुके हैं। और ये दोस्तों कौन सा लेक्चर है, तो ये है हमारा लेक्चर नंबर फोर, ठीक है ना। लेक्चर नंबर थ्री में हमने किसकी चर्चा की थी, तो पब्लिक एक्सपेंडिचर को हमने समझा था और क्लासिफिकेशन ऑफ पब्लिक एक्सपेंडिचर ये भी हमने देखा था, जिसमें हमने चार पॉइंट्स कवर किए थे। एक तो हमने देखा था दोस्तों रेवेन्यू एक्सपेंडिचर के बारे में, फिर उसके बाद कैपिटल एक्सपेंडिचर, डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर और नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर, ये सब कुछ मैंने आपको यहाँ पर एक्सप्लेन किया था, अगर आपको याद होगा तो। लेक्चर नंबर थ्री अगर आपने नहीं देखा है ना तो देख लेना, प्लेलिस्ट में सारे वीडियोस पड़े हुए हैं, पूरा फर्स्ट चैप्टर से लेकर के लास्ट चैप्टर तक के, तो जाइए प्लेलिस्ट में जाकर के सारे वीडियोस को देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलो अभी हम इसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे और यहाँ पर समझेंगे reasons for growth in public expenditure, यानी जो हमारा पब्लिक एक्सपेंडिचर है ना, इसमें बढ़ोतरी क्यों होती है, इसमें ग्रोथ क्यों होती है, इसके क्या रीजन है, वो हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो बहुत सारे रीजन है जिसके कारण क्या होता है दोस्तों, जो हमारा पब्लिक एक्सपेंडिचर है उसमें हमें बढ़ोतरी देखने के लिए मिलती है, जिसमें से पहला रीजन आप लोगों के सामने ये रहा, क्या कहते हैं, increase in the activities of the government. मुझे एक बात बताओ, हमने ऊपर देखा था कि टिल ट्वेंटीथ सेंचुरी क्या होता था, जो गवर्नमेंट है उनका फोकस रहता था बस ऑब्लिगेटरी फंक्शंस के ऊपर, लेकिन अब जो मॉडर्न गवर्नमेंट है वो दोनों चीजों के ऊपर ध्यान दे रही है, obligatory functions as well as optional functions. तो इन्होंने क्या किया, अपने फंक्शंस इंक्रीज किए हैं। तो भाई अगर इन्होंने अपने काम बढ़ाए हैं तो भाई पैसा भी लगेगा। तो वही बात इसमें दी गई है कि अगर एक्टिविटीज आप बढ़ाओगे तो एक्सपेंडिचर डेफिनेटली क्या होगा, इंक्रीज होगा। तो देखेंगे जरा, as mention earlier the modern government performs many functions, ठीक है, जो मॉडर्न गवर्नमेंट है वो मेनी फंक्शंस को परफॉर्म करती है for the social and economic development of a country, ठीक है। तो ये सारे फंक्शंस क्या क्या है देखेंगे जरा, spread of education, public health है ना, मतलब लोगों की हेल्थ का ध्यान रखना, ठीक है, यानी सरकारी अस्पतालों के ऊपर खर्चा करना, ये सब कुछ इसमें आ जाएगा। फिर उसके बाद पब्लिक वर्क्स, पब्लिक रिक्रिएशन, यानी पब्लिक के मनोरंजन का भी ध्यान रखना। रिक्रिएशन यानी क्या होता है, वही मनोरंजन होता है, ठीक है, जैसे गार्डन वगैरह बनवा देंगे, पार्क्स बना देंगे, तो ये सब कुछ इसके अंदर आ जाएगा। फिर उसके बाद यहाँ पे सोशल वेलफेयर स्कीम्स, ठीक है, मतलब आ, वही पब्लिक के लिए और भी मतलब उनकी सुख सुविधा के लिए अलग अलग स्कीम्स लेकर के आना। तो अगर आप ये सारे फंक्शंस बढ़ा रहे हो तो इसके लिए पैसे भी लगेंगे ना, तो उसमें ही क्या होता है, जो हमारा पब्लिक एक्सपेंडिचर है वो इंक्रीज होता है। So it is observe that new functions are continuously being undertaken and old functions are being perform more efficiently on a large scale by the government. यानी क्या देखा गया है कि न्यू न्यू मतलब नए नए जो स्कीम्स है वो आ रहे हैं, इसके अलावा जो हमारे मतलब पुराने फंक्शंस हैं उनको अच्छे से और अच्छे से परफॉर्म करने की कोशिश की जा रही है, ठीक है। तो अगर ऐसा किया जाएगा तो भाई क्या होगा, this leads to increase in public expenditure. तो इसकी वजह से जो पब्लिक एक्सपेंडिचर है भाई वो तो इंक्रीज होने ही वाला है, ठीक है, इसको हम चाह के भी नहीं रोक पाएंगे, क्योंकि अगर आप अपने काम बढ़ा रहे हो तो फिर आपको खर्चा भी बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे रैपिड इंक्रीज इन पॉपुलेशन। देखो दोस्तों, अगर पॉपुलेशन बढ़ेगी, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ेगी तो क्या होगा, सरकार के ऊपर ज्यादा दबाव पड़ेगा, ठीक है, तो क्या होगा, तो फिर खर्चा भी बढ़ेगा, public expenditure बढ़ेगा। तो वही है इसमें कि population of developing countries like India increasing fast, ठीक है, मतलब जो हमारे डेवलपिंग कंट्रीज हैं, हम India की ही बात करें, यहाँ पे पॉपुलेशन कितनी तेजी से बढ़ रही है। अगर हम 2011 सेंसस के हिसाब से बताएँ तो हमारे देश की जनसंख्या कितनी थी, 121 करोड़ के लगभग थी, ठीक है। लेकिन अब तो ये और भी आगे बढ़ चुकी है, अभी तक जनगणना हुई नहीं है, वापस से होगी ना तो देखिएगा इसको मतलब बहुत आगे तक हम जाने वाले हैं, ठीक है। एज अ रिजल्ट, अब इसका रिजल्ट क्या होता है कि the government has to incur greater expenditure to fulfil the needs of the increasing population. अब जो इंक्रीजिंग पॉपुलेशन है उनके नीड्स को पूरा करने के लिए गवर्नमेंट को क्या करना पड़ता है, ज्यादा खर्चा करना पड़ता है, ठीक है। तो ये भी एक कारण हो सकता है पॉपुलेशन का। नेक्स्ट है यहाँ पे ग्रोइंग अर्बनाइजेशन, ठीक है, यानी अर्बनाइजेशन अगर तेजी से होगा तो फिर से वही बात की जो public expenditure है वो भी इंक्रीज होगा। आप सोचेंगे अर्बनाइजेशन और public expenditure का क्या रिलेशन, देखो मैं आपको बताती हूँ। अर्बनाइजेशन का मतलब आप जानते हो ना क्या होता है। देखो जैसे मान लीजिए गाँव है, जब धीरे धीरे करके वो शहर में बदलते हैं ना दोस्तों, ये हम लोगों ने मतलब अगर आपने पढ़ा होगा ज्योग्राफी में तो था अर्बनाइजेशन के बारे में, लेकिन मैं फिर से बता रही हूँ। जैसे मान लीजिए कोई गाँव है, ठीक है, अब ये गाँव में क्या हो रहा है, धीरे धीरे करके डेवलपमेंट के कार्य हो रहे हैं, यानी कि यहाँ पे एक फैक्ट्री लगी, ठीक है, तो फैक्ट्री लग गई तो अब क्या होगा, यहाँ के जो लोग हैं वो खेती के साथ साथ फैक्ट्री में भी काम कर रहे हैं, धीरे धीरे करके और भी यहाँ पे फैक्ट्रीज लगी तो दूर दूर के लोग यहाँ पे आकर के काम करने लगे और ठीक है, और फिर उसके बाद यहीं पे अपना घर बना करके रहने लगे। धीरे धीरे करके यहाँ की पॉपुलेशन इंक्रीज हुई और पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से यहाँ पे रोड्स वगैरह बनाए गए, फिर जब पॉपुलेशन और बढ़ी तो स्कूल्स बनाए गए, कॉलेजेस एंड बहुत सारी फैसिलिटीज यहाँ पे प्रोवाइड की गई, ठीक है। तो ये जो प्रोसेस है ना दोस्तों, अब ये पहले जैसा नहीं रहा, बल्कि ये क्या बन चुका है, पूरा के पूरा शहर बन चुका है। पहले ये गाँव हुआ करता था, लेकिन यही प्लेस अब बन चुका है शहर। तो ये जो पूरा प्रोसेस है ना दोस्तों, this is what this is known as urbanization, इसी को कहा जाता है अर्बनाइजेशन, ठीक है। तो जब ये अर्बनाइजेशन होगा, मुझे एक बात बताओ, अर्बनाइजेशन हुआ, ठीक है, सड़क बनाने का काम किसने किया, सरकार ने किया। अगर वहां पे सरकारी हॉस्पिटल बनवा रहे हैं तो ये भी सरकार, सरकार को ही देखना पड़ेगा। इसके अलावा और अगर सरकारी स्कूल खोल रहे हैं तो भाई वो भी सरकार को ही देखना पड़ेगा, ठीक है, मतलब समझ में आ रहा है कि नहीं। तो वही बात हो जाती है कि अगर अर्बनाइजेशन हो रहा है तेजी से तो फिर सरकार के ऊपर दबाव पड़ता है कॉलेजेस का और भी जो पब्लिक सर्विसेज हैं वो प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है ना। तो स्प्रेड और spread of urbanization is a global phenomena of the day. This leads to increase in the government expenditure on water supply. देखो भैया, अगर पॉपुलेशन बढ़ रही है तो वाटर सप्लाई भी तो देना पड़ेगा ना सरकार को, तो उसमें पैसा लगेगा कि नहीं बताओ। एंड रोड्स हो गया, रोड बनाओ, फिर जाके बिजली, energy, schools and colleges, public transport, sanitation, है ना, ये सब कुछ हमें ध्यान रखना पड़ेगा। तो इसीलिए कहा जाता है कि जब अर्बनाइजेशन होगा तो भाई जो हमारा public expenditure है it also increase, ठीक है। नेक्स्ट है यहाँ पे इंक्रीजिंग डिफेंस expenditure, ठीक है। डिफेंस मतलब आप सभी लोग जानते हो, तो इंक्रीजिंग डिफेंस expenditure, जब डिफेंस expenditure इंक्रीज होगा तो भाई तभी भी हमारा सरकार के मतलब सरकार का खर्चा बढ़ेगा, ठीक है। तो देखो in modern times, modern time की अगर मैं बात करूं तो डिफेंस expenditure Of government is increasing even in the peace time. मतलब मान लीजिए शांति, अभी तक युद्ध नहीं चल रहा, लेकिन फिर भी जो डिफेंस expenditure है ना दोस्तों, वो मतलब वो खर्चा होता ही रहता है। बहुत सारे नई नई टेक्नोलॉजी आती रहती है ना, हथियार वगैरह आते रहते हैं, तो उससे हम, हम मतलब हम क्या सोचते हैं कि हमारे पास हर चीज़ होनी चाहिए, क्योंकि आ, कभी भी कुछ भी हो सकता है, किसी भी देश के साथ वॉर छिड़ सकता है, तो इसकी वजह से पहले से क्या करके रखना पड़ता है, तैयारी करके रखनी पड़ती है। तो वही बातें यहाँ पे दी गई हैं, है ना। मतलब शांति है लेकिन फिर भी हमें सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि कभी भी कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अभी तो हमारे इंटरनेशनल रिलेशन यानी दूसरे देशों के साथ रिलेशनशिप्स अच्छे हैं, लेकिन बीच में आके बिगड़ भी सकते हैं, ठीक है। तो ऑन the spot आप सोचो ना कि जंग छिड़ गई और उस टाइम पे आप कैसे पूरी प्रिपरेशन करोगे, नहीं कर पाओगे, है ना। तो इसीलिए पहले से क्या करना रहता है, प्रिपेयर होना पड़ता है। जैसे आपके एग्जाम को भी समझ लो, जैसे कई बच्चे होते हैं ना कि वो पूरे साल पढ़ाई नहीं करेंगे, लेकिन जब एग्जाम आएगा तो उसके पहले से पढ़ना शुरू करेंगे, फिर वहाँ पे उनको बहुत परेशानियाँ आती है, ठीक है। और जो बच्चे पहले से थोड़ा-थोड़ा पढ़ते रहते हैं ना, उनको एग्जाम पे, एग्जाम के टाइम पे भी ज़्यादा प्रेशर दिमाग पे पड़ता नहीं है। तो वही इसके साथ भी है, अगर हम पहले से प्रिपेयर रहेंगे तो उस टाइम पे हमें ज़्यादा सोचना नहीं पड़ेगा, क्योंकि हमारे पास सब कुछ है, हमने सब कुछ रखा हुआ है, हम, हम, हम हर चीज़ से तैयार बैठे हैं, ठीक है। तो डिफेंस expenditure इंक्रीज होगा तो Public expenditure भी बढ़ेगा। नेक्स्ट है इसमें स्प्रेड ऑफ डेमोक्रेसी। अब देखो दोस्तों, अगर मैं India की बात करूं, वैसे तो बहुत सारी कंट्रीज हैं जहां पे डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है, ठीक है, लेकिन हमारे यहाँ पे भी है जो डेमोक्रेसी है, वो कौन से नेचर का है दोस्तों, डेमोक्रेटिक इन नेचर, ठीक है। यानी हम क्या करते हैं, हमारे यहाँ पे हर पाँच साल में चुनाव होते हैं और हम अपने कैंडिडेट को चुन करके भेजते हैं जो जाकर के सरकार बनाते हैं। अब मुझे एक बात बताओ, अभी जो इलेक्शंस होते हैं ऐसे फ्री में हो जाते हैं, इलेक्शंस के ऊपर भी काफी खर्चा लगता है, ये एक बात तो आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो जब ऐसे जो हमारा India जैसा जो डेमोक्रेटिक कंट्री है, यहाँ पे इलेक्शन का भी ज्यादा खर्चा होता है, याद रखिएगा। तो वही बात दी गई है स्प्रेड ऑफ डेमोक्रेसी, तो इसकी वजह से भी तो खर्चा लग रहा है, यानी कि Public expenditure इंक्रीज होगा बस। So majority of the countries in the world are democratic in nature. A democratic form of government is expensive. Why expensive? Because यहाँ पे क्या होता है भैया, रेगुलर इलेक्शंस होते हैं, ठीक है, और भी एक्टिविटीज होती हैं। So this results in the increase in total expenditure of the government. इसकी वजह से क्या होता है, गवर्नमेंट का टोटल expenditure इंक्रीज होता है। क्लियर हुआ आप सबको? चलो अच्छी बात है। नेक्स्ट हम बात करेंगे दोस्तों इन्फ्लेशन की। तो बच्चों अब ये इन्फ्लेशन क्या होता है, महँगाई, ठीक है। महँगाई बढ़े तो भी Public expenditure बढ़ेगा। आप सोचेंगे कैसे, अरे महँगाई बढ़ेगी तो लोगों का expenditure बढ़ेगा ना, सरकार का कैसे expenditure बढ़ेगा? तो देखो बताती हूँ, अब जो सरकार है ना वो भी बहुत सारे गुड्स खरीदती है। जी हाँ बिल्कुल आपने सही सुना सुना, वो भी बहुत सारे गुड्स क्या करते हैं, खरीदते हैं। तो अब अगर महँगाई बढ़ रही है तो सरकार के ऊपर दबाव पड़ेगा ना, तो Public expenditure इंक्रीज होगा। तो देखो just like a private individual, मतलब जैसे प्राइवेट इंडिविजुअल्स होते हैं उसी प्रकार से जो गवर्नमेंट है ना, इनको भी बाय करना पड़ता है दोस्तों goods and services from the market. समझ में आया? ठीक है। For the spread of economic and social development normally prices show a rising trend, due to this the government has to incur increasing cost. यानी कि नॉर्मली क्या होता है, महँगाई बढ़ती रहती है। अगर हम देखें तो आ, महँगाई क्या होती है, आगे आगे बढ़ते ही जाती है, तो इसकी वजह से जो हमारा सरकारी ये है expenditure है वो भी बढ़ता है, ठीक है। फिर उसके बाद बच्चों हम यहाँ पे बात करेंगे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट क्या होता है, इंडस्ट्रीज का डेवलप होना, है ना, तो इसी को हम कहते हैं इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट। अब ये इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की वजह से कैसे public expenditure में बढ़ोतरी होती है, तो भाई इसके पीछे का भी कारण है। देखो अगर हमारे कंट्री में, है ना, किसी रीजन में इंडस्ट्रीज डेवलप होंगी तो अब जो इंडस्ट्रियल एरियाज होते हैं ना दोस्तों, वहाँ पर सरकार के द्वारा स्पेशल, ठीक है, स्पेशल चीज़ें प्रोवाइड की जाती है। जैसे कि वहाँ पे ये एनर्जी वगैरह हो गया ना, तो वहाँ पे कुछ कंसेशन दिया जाता है, ठीक है, वहाँ के जो ऐसा ऐसा क्यों करती है सरकार, ताकि और जो इंडस्ट्रियलाइजेशन है इसको और बढ़ावा मिले, ठीक है, मतलब जो इंडस्ट्रीज को शुरू कर रहे हैं उनको और थोड़ा सा क्या मिलेगा, मतलब देखो अगर सरकार उसमें थोड़ा सा उनको सहयोग करेगी तो उनके मन में भी आएगा ना कि हम इसको और डेवलप करने के बारे में सोचें। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए सरकार क्या करती है, इनको बहुत सारे कंसेशन प्रोवाइड करती है, और जब इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा तो फिर public expenditure बढ़ेगा ही, है ना। तो देखते हैं यहाँ पे देखो क्या लिखा है, employment and overall growth in the economy, hence the government makes huge efforts for implementing various schemes and programmes for the industrial development. यानी गवर्नमेंट क्या करती है, देखो इंडस्ट्रियलाइजेशन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, ठीक है, क्योंकि इंडस्ट्रीज की वजह से क्या होगा, लोगों को रोजगार मिलेगा। अगर आपके कंट्री में इंडस्ट्रीज डेवलप होंगी, मुझे एक बात बताओ, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होगा तो क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, ठीक है, लोगों को रोज-, रोजगार मिलेगा और आपके कंट्री का ही डेवलपमेंट होगा। तो गवर्नमेंट क्या सोचती है कि अगर हमें, हमारे देश को इससे फायदा है तो क्यों ना इसको प्रमोट किया जाए, ठीक है। इसके लिए वो बहुत सारे, मतलब इसी चीज को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो हमारी सरकारें हैं वो कई सारे स्कीम्स लेकर के आती हैं, प्रोग्राम्स लेकर के आती है जिनके ऊपर उनका खर्चा लगता है, ठीक है। So this results in increase in the government expenditure. और लास्ट में आ जाता है दोस्तों हमारा डिजास्टर मैनेजमेंट। तो बच्चों अब ये डिजास्टर मैनेजमेंट क्या है, डिजास्टर मतलब आपको पता है जैसे बहुत सारे नेचुरल कैलामिटीज आते रहते हैं हमारे देश में, ठीक है, कभी कहीं पे भूकंप आ गया, कहीं पे तूफान आ गया, ठीक है, और उसने पूरी तबाही मचा दी। तो मुझे एक बात बताओ, अगर कहीं पे भूकंप आता है, कहीं पे बाढ़ आता है, ठीक है, तो सरकार के द्वारा लोगों को सहायता प्रदान की जाती है। जो लोग फंसे हुए हैं अपने घरों में, घर से बाहर नहीं निकल पा रहे, उनको घर पे खाना पहुंचाना, ठीक है, राशन वगैरह पहुंचाना, उनको वहाँ से निकालने का काम करना, ये सब का खर्चा कौन उठाता है भाई, सरकार ही उठाती है, समझ रहे हो। तो अगर ये कुछ डिजास्टर हुआ तो वहाँ पर भी सरकार का खर्चा लगेगा, यानी कि public expenditure increase होगा, ठीक है। So many natural, uh, natural and manmade calamities like earthquake हो गया, फ्लड्स हो गया, साइक्लोन, है ना, सोशल अनरेस्ट, ठीक है, आर अकरिंग मोर फ्रिक्वेंटली, ये होते ही रहते हैं। And the government has to spend a huge amount for the disaster management, और डिजास्टर को मैनेज करने के लिए सरकार को बहुत बड़ी मात्रा में पैसा यहाँ पे लगाना पड़ता है, ठीक है, which increases total expenditure, जिसकी वजह से टोटल expenditure इंक्रीज होता है। Modern governments are working for welfare state, hence there is a continuous increase in the public expenditure. यानी सौ की सीधी बात समझ लो कि जो मॉडर्न गवर्नमेंट है ना दोस्तों, वो अब किसकी तरफ ध्यान दे रही है, ज्यादा से ज्यादा लोगों का भला हो इसकी तरफ ध्यान दे रही है, जिसकी वजह से जो public expenditure है वो कंटिन्यूअसली इंक्रीज हो रहा है, ठीक है।
चलो तो यहाँ पर ये चीज हमने पढ़ लिया और अब क्या है, हाँ अब यहाँ पे सेकंड पॉइंट क्या आ जाएगा दोस्तों, पब्लिक रेवेन्यू। हमने public expenditure complete कर लिया। जी हाँ, देखो यहाँ पर आपको बता दूं कि जो public expenditure था ना, इसमें देखो ये public expenditure, अरे भैया नीचे आ जाओ, ये देखो public expenditure हमने कंप्लीट कर लिया है। अब यहाँ पे हम लोग दूसरे पॉइंट की बात करेंगे which is public revenue, जिसमें आएगा हमारा टैक्स, नॉन टैक्स, ठीक है, टैक्स में भी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्सेस, ये सबके बारे में हम पढ़ेंगे। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आप लोगों ने। नेक्स्ट लेक्चर में, यानी कि लेक्चर नंबर, ये कौन सा लेक्चर था, ये फाइव फोर था ना, तो लेक्चर नंबर फाइव में हम क्या पढ़ेंगे दोस्तों, पब्लिक रेवेन्यू के बारे में पढ़ेंगे। टैक्स क्या होता है, ये नॉन टैक्स, सब कुछ हम पढ़ेंगे, बिल्कुल भी टेंशन मत लेना, ठीक है। तो अभी फिलहाल के लिए इतना ही रहने देते हैं और मिलते हैं बहुत ही जल्द हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। सब लोग अपना ध्यान रखिए और अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। बाकी आपके और भी चैप्टर्स कंप्लीटेड हैं तो जब आप प्लेलिस्ट में जाओगे ना, economics के लिए अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है जिसमें economics के सारे चैप्टर्स के वीडियोस अवेलेबल हैं, ठीक है ना। तो आप जाइए और जाकर के देखिए और लेक्चर को एंजॉय कीजिए, ठीक है बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय एवरीवन।